आप सभी के हृदे में विराजमान परमात्मा को मेरी रामरा राम कथा रतनाकर है रतनाकर कहते हैं महासागर को रतनों का आगार, भंडार, घर तो ये जो राम कथा है न ये रतनों का भंडार है अब आपने देखा होगा जो सागर है उपर से दिखने में साधारन लगता है कोई मनुष्य ये कलपना नहीं कर सकता कि सागर के गर्भ में न जाने कितने रतन समाय हुए हैं, सोय हुए हैं लेकिन जो गोता मारते हैं भीतर वेही उसे पाते हैं अन्य लोग भी पाते हैं, जो किनारे पर रहते हैं, सागर उन पर भी बड़ा कृपालू है, कुछ-कुछ सीप वहां पर आ जाती हैं, किनारे पर, और उन सीपियों को लेकर ही, जन सामान्य प्रिसन हो जाता है, तो राम कथा एक ऐसा रतनाकर है, जिसे यदि बाहर-बाहर से देखेंगे, तो लगेगा कि ये तो साधारन सी कथा है, इसमें कुछ भी तो विशेश नहीं है, सब कुछ सामान्य और इतना सामान्य होता है कि पूरी राम लीला निकल जाती है, और लोगों के दिलों को कुछ न नहीं, वही राम लीला के मेले ठेले सब उसी में खो जाता है, वही जो मेले ठेले राम लीला के आसपास लगते हैं ये माया का पसारा होता है, जो राम कथा को धंग से सुनने नहीं देता, लीन नहीं होने देता, राम लीला चल रही है, लेकिन क्या मतलब राम लीला से, रा पॉपकॉर्न खाने हैं, भल्ले पापड़ी खाने हैं, आलो की टिक्की खाने हैं, वो सब आस-पास खुम्चों से आ जाती है, तो रामकथा से क्या सरोकार, लेकिन गरुड जी जब सुन रहे हैं काक भुशंडी जी से रामकथा, तो बिल्कुल लवलीन होकर, भगवान शिव ने सुनी, बिल्कुल डूब कर, अब जब रामकथा, सुनाने वाले काक भुशंडी जी, और सुनने वाले इतने गुण ग्राहक, इतने रिसेप्टिव, तो वो जो रिसेप्टिविटी है, वो रहस्यों को खोलती जाती है, और गरुड जी के भीतर जो मोच आ गया था, ब् सुम गरुड जी क्या कह रहे हैं यह सुनिये, गए हु मोर संदे, सुने हु सकल रगुपती चरित, काक भुशंडी जिसे कहते हैं गरुड जी, कि मेरा जितना संदे था, रगुपती जी के प्रती, प्रभुशरी राम के प्रती, वह राम की एक कथा सुनने के बाद सब चला गया राम की कथा तो हम लोग भी सुनते हैं हमारा संदे तो नहीं जाता और बढ़ता जाता है और बढ़ता जाता है क्योंकि हम सुनते ही कहां है सुनना एक कला है विद्या है जब गरुड जी ने कथा सुनी तो वे केवल सुनना हो गए थे भगवान शिव ने जब सुना वे भी वे सुनना हो गए थे जो listening skills है यानि सुनने की खला वह यह होती है कि जब आप सुने किसी चीज़ को तो आपका पूरा शरीर केवल कान बनके रह जाए सारी इंद्रियां कान में आकर केंद्रित हो जाएं आप सिर्फ कान होकर रह जाएं और इसी तरह से देखना होता है कि देखना यही होता है कि जब शरीर की कोई इंद्रि शेश ना रहे सारी इंद्रियां आँख पर ही आकर केंद्रित हो जाएं जैसे अर्जुन की होते थे अर्जुन जो देखना चाहता था सिर्फ वही देखता था बाकि सब कुछ आउट ओफोकस हो जाता था तो गरुड़ जी ने भी इसी प्रकार से राम कता सुनी भयहु राम पद ने तव प्रसाद बायस दिलग कहते हैं कोवों में श्रेष्ट काक श्रेष्ट जैसे हनुमान जी को कहते हैं न वानर श्रिष्ट ऐसे काक श्रिष्ट काक भुशंडी जी आप से राम कथा सुनने के बाद भै हु राम पद ने मेरा राम के शरी चर्णों में प्रेम हो गया है यह जो आपने प्रसाद दिया राम कथा का यह आपके अत्रिक्त अन्ने कोई देही नहीं सकता था यह आपका अनुग्रह है आपकी अनुखंपा है कह रहे हैं गरुण जी की मुझे तो राम जी को बंधन में देखकर महा मोह ने घेर लिया था देखा कि युद्ध में वो बंधन में पड़ गए हैं कहते हैं जब यह चिदानन्द स्वरूप है तब क्यों एक जन समानने के समान व्याकुल हो रहे हैं कि वे तो बड़े व्याकुल हो गए थे तो उनको इस प्रकार से व्याकुल हुआ देखकर परेशान हुआ देखकर बंधनों में पड़ा हुआ देखकर मुझे तो संदे होना स्वभावी की था क्योंकि उनका सारा वहवार एक जन समानने के समान था यदि वे चिदानन्द है तो फिर उनका ऐसा वहवार नहीं होना चाहिए उन्हें तो कोई अंतर ही नहीं पड़ना चाहिए चाहिए कोई कुछ भी करता रहे लेकिन उन्हें तो अंतर पड़ रहा है बिल्कुल जन समानने के समान देख चरित अतिनर अनुसारी भयु हुखर देमम संसे भारे च्यों मेरे मन में ये भारी संशे हुआ कि राम ये ही प्रब्रम नहीं है क्यों हुआ कारण समानने था देख चरित अतिनर अनुसारी उनका जो चरित मैंने देखा देखा वो तो एक समानने नर के समान है वे वैसा ही वैवार कर रहे हैं जैसे कि कोई एक समानने एक साधारन व्यक्ति करता है कुछ भी विशेश व्यवार नहीं था अनेक प्रसंग में लक्षमन को शक्ती बान लगा तो व्याकुल हो रहे हैं, रो रहे हैं पिता के दिहांत का समाचार मिला तो रो रहे हैं जटायू की मृत्यू पर रो रहे हैं और सीता के वियोग में तो जो रोई हैं उसको तो बखाना ही नहीं जा सकता कितने कितने प्रसंग ऐसे आते हैं राम के साथ के जिनको देख कर लगता है कि ये तो विल्कुल जन समानने का वहवार है वे अयुद्या छोड़कर चले गए और अनेक लोगों के मन में तो ये संधे आ गया कि राम वीर पूरुष थे ही नहीं अगर वीर पूरुष होते तो वो लड़ते और पिता को कारागार में डालके स्वंसी हासन पर बैठ जाते ऐसे भी भला कोई छोड़कर जाता है अपना सामराज्य तो जिनके ओपर और गहरा मोच आया होता है वे इस दृष्टी से देखते हैं तो ये जो दृष्टियां हैं देखने की ये मोह ग्रस्त दृष्टियां हैं ये सारी खट गई इनकी अवेश्वम बता रहे हैं कि ये ये कारण से मुझे मोह हो गया था सोई ब्रह्म अब हित कर मैं माना गरुड जी कह रहे कि बहुत अच्छा हुआ मुझे वह भ्रम हुआ और मैं तो उसको अपने लिए कल्यानकारी मानता हूँ उस भ्रम को उस संदे को क्योंकि अगर वो संदे ही नहीं होता तो मेरी इतनी अच्छी यात्रा नहीं होती कीनी अनुग्रह क्रपा निधाना वे जो क्रपा निधान प्रभुशेली राम है उन्होंने मुझे पर अनुग्रह किया क्रपा की क्या क्रपा की देखा कि ये जो गरुड है ये तो संदे गरस्त हो गया और यदि संदेह ग्रस्त ही रहा तो ये संदेह इसका रोग बन जाएगा और प्रभुन ने तो मेरा रोग काटना था तो रोग काटना था तो इसनी मेरे भीतर उन्होंने व्यकुलता बहुत बर दे हुता क्या देखिए अगर गरुड जी को संदेह हुआ था जरा सा और वो कहते छोड़ो मुझे क्या लेना देना नारज जी ने कहा जाके प्रभु श्री राम का नाग पाश काट दो काट दिया मैंने अब ये चिदानन श्वरूप हो या ना हो मुझे क्या लेना मैं तो अपने काम पे निकलू ऐसा भी हो सकता था तो अगर वो संदेग गहराता नहीं उसके गहराने से व्याकूलता और नहीं घनीबोत होती तो भी नारज जी के पास लोटकर जाकर पूछते नहीं कि मेरे मन में ऐसा ब्रह्म हो रहा है उसका उत्तर दीजिए भीतर एक विमारी आ गई थी ना रोग आ गया था अवे रोग सतारा था संदेज से बड़ा रोग कोई नहीं अब उस रोग का उपचार चाहिए तो गई नारज जी के पास नारज जी समझ गए कि रोग भयंकर है तो आगे प्रेफर कर दिया कि विधाता के पास जाए ब्रह्मा जी इस रोग का निदान कर सकते है पहुँचे ब्रह्मा जी के पास तो वे कहते हैं कि भाईया मैं स्वयम ही रोगी हूँ मैं चिकित सक थोड़ी ना हूँ है इस रोग ने तो मुछे बना जाने कितनी बार पकड़ा है यह माया का रोगा प्रहम का रोग संधे का रोग तु बैज fan संधे ग्रस्त रहे चुका हो मोग रश्ट रहे चुका हो स्वैम रोगी हो उस रोग में दूसरे का क्ष़ उपचार कर सकता है और अभी भी कोई भरोसा नहीं है रोख भेरा कर गया तो तुम ऐसा करो सच्चे चिकित सकतो भगवान शिव हैं उनसे बड़ा वैद्द्य कोई है ही नहीं जाओ उनके पास अब गरुर जी वहां चले गए है तो भगवान शिव ने कहा कि देखो तुम सही जगए आयो लेकिन अब सही जगए चले जाओ काक भुशन्टी जी के बास महां पहुंचो और वहां पहुंचकर तुम्हारा पुरा उपचार हो जाएगा अब गरुर जी तो प्रसन हो गए होना ही था कि भगवान शिव जो जगए बता रहे हैं वह प्रामानिक जग निश्यत रूप से वहां उपचार होगा थोंकि भगवान शिव ने कहा है यह शिव के बानी है तो पहुंच गए थे वहां काक भुशन्टी जी से गरुड जी कह रहे हैं कितना अच्छा हुआ मेरे मन में ये संदे इतना गहराया तो मेरे भीतर ये तडप भी उठी कि मैं स संदे का निभारन करो यहां इस बात को समझ लीजिए अभी मैंने आरंब में ही कहा था कि राम कथा बड़े रहस्यों से भरी हुई है जन सामानने क्या करता है संदे के साथ जीता है और संदे के उस बीज को एक हरा बरा घना वरिक्ष बना लेता है बहुत बड़ा वरिक्ष वै उस संदे की जड़े काटने का प्रयास नहीं करता यह नहीं सोचता कि मेरे भीतर यह संदे आया है तो यह समाप्त हो वै उस संदे को और बढ़ाता है और बढ़ाता है लेकिन गरुर जी ने कह नहीं यह संदे नहीं होना चाहिए क्यों हुआ मुझे यह संदे मुझे इस बीच में हटा देना चाहिए खोद को एक के बाद एक गरुर जी को आगे भेजा जा रहा है लेकिन वो चिड़े नहीं खीजे नहीं इरिटेट नहीं हुए कि यह क्या चक्कर है जिससे देखो वही आगे भेज रहा है ऐसा कुछ नहीं संदे के लिए तो बहुत तपस्या करनी पड़ती है तब उसका निवारन होता है जो अति आतप व्याकुल होई तरु छाया सुख जान नहीं सोई गरुर जी कह रहे हैं कि जो बहुत अधिक धूप में तपा हुआ हो धूप ने सता दिया हो कही छाया ना हो वही वास्ताव में छाया का सुख जानता है क्योंकि मैं इस संशे के ताप में बहुत तपा बहुत तपा और अपने के बाद जब अब मुझे ये काग भुशंडी जी के पास राम कथा रूपी विरक्ष की छाया मिली तब मुझे पता लगा छाया का सुख होता क्या है वो एक भजन सुना है ना सूरज की गर्मी से जलते हुए तन को जैसे मिल जाए तरवर की छाया ऐसा ही सुख मेरे तन को मिला है मैं जब से शरन तेरी आया मेरे राम तो तन को और मन को जो सुख मिलता है ना ऐसा ही सुख मेरे मन को मिला है मैं जब से शरन आया तेरी राम तो तन और मन दोनों को सुख मिल जाता है जब राम की शरण में चले जाते हैं गरुड जी भी वहीं गए हैं राम की शरण में और कह रहे हैं कि यदि ना इतना तपा होता मैं जल का महत तो सिर्फ वही जान सकता है जल में छिपे हुए अम्रित का तत्व केवल वही पहचान सकता है उसे अनुभव कर सकता है जो रेगिस्तान में मीलों चला हो रेगिस्तान में एर कंडिशन में बैठ कर जल के भीतर छिपे हुए अम्रित के तत्व को कोई नहीं जान सकता कहते हैं न जल अम्रित है, कभी इस जल में छुपे हुए अम्रित के तत्व को अनुभव करना हो न, तो सुबह से शाम तक चलना, प्यासे चलना, धूप में चलना, तडपने लगना बिना पाने के, और जब ये लगे कि अब तो सहन नहीं होगी प्यास, अगर जल न मिला, तो उस जल को भी कर देखना, उस जल नहीं होगा फिर, अम्रित, उसके भीतर जो अम्रित है न, उस अम्रित को खीचेगा आपका शरीर, आपका मन, खीच कर ले आएगा, जैसे मधुमक्ही फूलों से रस खीच कर ले आती है, शहद खीच कर ले आती है, मकरंद खीच कर ले आती इस प्रकार से आपका पूरा शरीर, मन, सब मिलकर एक मधुमक्खी बन जाएंगे जो इस जल के भीतर से अम्रित को खीच लाएंगे लेकिन कब जब प्यास को गहराएंगे गरुड जी की प्यास गहराई तो उन्हें रहसे का अम्रित सामने प्राप्त हो गया कह रहे हैं गरुड जी अगर मुझे इतना मोह नहीं होता है ताथ तो मैं आपसे कहां मिल पाता मैं तो नारत जी के पास ही नहीं जाता जब ना नारत के पास जाता ना विब्रह्मा जी के पास भेजते ना मुझे भगवान शिव के पास भेजा जाता और ना ही शिव मुझे आपके पास भेज दे यह इसी महा मोहों से उठे ताप के कारण व्याकुल होकर मुझे सुशी तल चाया चाहिए थी और यही मुझे भगाता रहा संशे और इस महा मोहों के कारण ही मैं आप तक पहुंचा अर्थात कई वार जो चीज़े हमें बाहर से बड़ी दुखदाई लगती है उनका अंत बड़ा सुखदाई होता है बहुत सुखदाई पता नहीं राम हमारी कौन सी यात्रा किसलिए करा रहे हैं क्या वे देना चाहते अब यहां गरूर ची को कितना कुछ मिला अब बात समझ में आई जब प्राप्ती हो गई कहते हैं यह जो राम की कता है सुख देने वाली हरी कता किस प्रकार से सुने हूं किमिहरी कता सुखाई भला अगर मैं इतनी यात्रा ना करता इतना ना भागता तो भला आप तक पोहुँचकर मैं किस प्रकार यह कता सुन सकता था और तो कोई है नहीं सुपात्र सुनाने वाल भगवान शिव भी जानते हैं यह कता आप मेरी समझ में आया लेकिन उन्होंने भी नहीं सुनाई क्यों नहीं सुनाई चोकि जिस प्रकार से आपने सुनाई वैसी भगवान शिव भी नहीं सुना सकते थे वे स्वयम पारवत्ती से कहते हैं कि पारवत्ती सुनो जितनी मेरी बुद्धी है न जितनी भी मत्धी है थोड़ी बहुत उसी की आधार पर मैंने प्रभुषरी राम का यह जो चरित्र है कुछ कहा है सारा तो मैं भी नहीं कह सपाया दिभगवान शीव कह रहे हैं पारवत्ती से कि मैंने तुम्हें पूरी राम कथा सुनाई लेकिन प्रभुषरी राम का चरित जो मैंने सुनाया वो अपनी इस बुद्धी से सुनाया है तुम इसे अंतिम मत मालने ला यह मत सोच रेना कि मेरे प्रभु भगवान भोलेनात भूतनात शीव यदि उन्होंने यह कथा सुनाई है तो यह ultimate है अंतिम है इसके बाद कुछ नहीं अंतिम सकते है इससे अच्छी राम कथा कोई सुनाई नहीं सकता शीव कहते नहीं रेखांकित कर रहे हैं उस बात को अंडरलाइन कर रहे हैं कि सुनो ये रामकथा मेरी रामकथा है जो मैंने अपनी बुद्धी से सुनाई है प्रभु राम का चरित तो सुनाया ही नहीं जा सकता, वो इतना विराठ है मैंने तो कुछ कहा है, तो यही बात यहां पर गरूर जी कह रहे हैं सुनु ही किमु हरी कथा सुहाई अती विचित्र यह बहुत विचित्र है अती विचित्रमाने अती रहस्यात्मक इतने अधिक गहरे रहस्ये हैं पकड़ में ही नहीं आते बहुत विधी तुम गाई और काग वशंडी जी आपने इसे बहुत विधी गाया है याने मल्टी डाइमेंशनल समझाया है एक एंगल से जब हम देखते हैं तो एक ही एंगल होता है होता है ना 2D, 3D 3D में फिल्म कुछ और दिखाई देती है और अब तो पता नहीं कितने D आगे बनते जा रहे हैं कि फिल्म ऐसे दिखे कि जैसे विधी आपके सामने हो तो वो 360 डिगरी का जैसे एंगल कहते हैं तो बहु आयामी रूप से आपने ये रामकता सुनाई और जिसके कारण ये जो अती विचित्र है, अती रहस्यात्मक है वो रहस्या कुछ-कुछ मेरी पकड़ में आ गया मैं उसको देख पाया, अनुभव कर पाया, आपके क्रपा से कहते हैं वेद, पुरान, संत, रिशी, मुनी, यानि कहीं ही सिद्ध, मुनी, नहीं संदेखा सभी एक बात कहते हैं और उस एक बात में कोई संदे नहीं है कौनसी बात कहते हैं और क्या संदे नहीं है कहते हैं जो सच्चे संथ होते हैं विशुद्ध संथ मिलही परते हैं वे केवल उसी को प्राप्त होते हैं सच्चे संथ किसे मिलते हैं आज ये जान लिजी गरुड जी आज ये रहस्य उद्गाटित कर रहे हैं कि सच्चे संत किसे मिलते हैं चितवाई राम कृपा कर दे ही राम जिस पर कृपा दृष्टी से देखते हैं राम जिसकी और देख लें कृपा करके फिर उसके बाद उसे सच्चे संत मिलते हैं मैं हिमाले में ऐसे ऐसे संतों से मिला हूँ रहस्यात्मक संत चिपे हुए संद, जो किसी से नहीं मिलते इतने अधिक रहस्यात्मा के स्थानों पर रहते हैं, मिलते ही नहीं किसे से, तो संयोग से एक पत्रकार मित्र मेरे पीछे पड़ गए कि मुझे उनके पास किसी एक संथ के पास ले चलो मिलना है मुझे मिलना है दर्शन करने किसी एक संथ के पास ले चलो तो मैंने का भाई उनकी अनुमत्य के बिना किसी से नहीं मिला जा सकता वहाँ जाया ही नहीं जा सकता उन्होंने का बस एक बार मैं बिलूँगा मैंने का देखो पत्रकारों से और इन सब लोगों से वे बहुत दूर रहते उन्होंने का नहीं मैं बस चुप चाप बैठा रहूँगा आप बस ले चलिए तो मैंने अनुमत ही मांगी मत लाओ तो मैंने कहा कि बहुत अनुग रह कर रहे हैं यदि आप अनुमत ही दे देंगे तो उन पर कृपा हो जाएगी तो निश्चित रूप से मुझे ही सिखाने के लिए कि फाल्तू लोगों को यहां मत लाना कभी भी उन्होंने अनुमत ही दे दी और वे पत्रकार मित्र चले मेरे साथ और मैंने उनसे पूरे रास्ते कहा कि देखो कुछ भी बोलना नहीं है महां पर तो कि तुम जो भी बोलोगे तो तुमारी वो बुद्धी की खुजलाहट होगी बिलकुल मत बोलना और वो पहुँचे और पहुँचते ही वो जो भीतर का पत्रकार था वो भला कैसे चुप रहे सकता था वो मारने लगा धक्के बुद्धी खुजलाने लगी अब जब खुजलाहट होती है तो बिना खुजाए आदमी कैसे रहे वो बोल पड़े मैं बोले यहां बैठकर आपको कैसा लगता है आप कैसा नुभाव कर रहे हैं आप क्यों नहीं नीचे आकर सेवा करते तो उन्होंने मेरी और देखा और जिसका अर्थ था सांकेतिक रूप से इसे वापस ले जाओ वापस ले जाओ इसे और मैंने उनसे कहा के चलिये बस हो गया तो उन्हें ने कहा लेकिन मैंने तो छोटा सा ही प्रशन पूछा था तो ये जो संतों का मिलना होता है ये बड़ी दुरलब घटना होती है और संत मिलते नहीं ऐसे ऐसे हिमाले के अंदर योगी महायोगी संत बैठे है कि जिनको इन प्रैसों से पत्रकारों से भीडों से कोई ले न देना नहीं और वे ही संसार को थामे हुए है वे ही संसार के लिए प्रार्शना करते है वो जो है न सरवे भवन्त सुखिना सरवे संतुनी रामया ये उनकी प्रार्फनाई लगती है हमसे नहीं होती ये प्रार्फनाई कि सोचे कि हम और आप ये प्रार्फनाई कर लेंगे हम तो अपने सुक्ष की बात करते है वे पूरे विश्य के पूरे ब्रह्मान के कल्यान की बात करते हैं वे गोपनी होकर रहते हैं, अज्ञात वाज़ करते हैं, यहाँ पर स्पश्ट रूप से गरुण जी ने कहें दिया है कि जिस पर राम जी कृपा करके देख लेते हैं उसे विशुद्ध संतों के दर्शन होते हैं, सच्चे संतों के, राम कृपा तव दर्शन भय हो कि राम की ही तो कृपा होई मुझ पर कि हे काख वशंडी जी आपके दर्शन होई अन्यता हो नहीं सकता आपकी ही कृपा से तव प्रसाद सब संशाई गए हो और आपने मुझे राम कथा का जो ये प्रसाद दिया जो अनुग्रह किया जो कृपा की जो अनुकंपा की उससे सब संदेह गई हो मेरे सारे संदेह समाप्त हो गए और जीवन से यदी संदेह समाप्त हो जाए तो जीवन ऐसा होता है कि बिल्कुल निरब्र आकाश जिसमें न कोई धूल हो ना बादल हो कुछ भी नहो निर्मल आकाश चिदाकाश ऐसा आकाश क्योंकि संशे हैं कोरा संशे हैं बादल संशे हैं भवंडर आंदिया ये सब यदि ना हो तो ही आप इस चिदाकाश के अंदर कुछ दिव्यता को अनुहव कर सकते हैं और राम का था ये राम का था तो मझाने कितने रतनों से भडियुए हैं इसमें इतने खजाने हैं कि जिनका ना कोई हसाब है ना कोई किताब हैं खुछ भी नहीं कुछ भी नहीं जब भगवान शिव तक कहते हैं कि मैं ही बूंद बरावर पापाया हूँ इससे तब जान लीजिये कि हम कहां पर हैं लेकिन जहां पर भी हैं वहां अपने भीतर हमें प्यास बढ़ाने होगी क्योंकि प्यास ही एक मात्र वह सहारा है जिस से हम राम की कृपा प्राप्त कर सकते हैं राम राम जै उद्दि उलंगक सिय दुख भंजक अक्षे शेहन उमन्ता जै लंक विदाहक खल संगारक राम वियोग निहन्ता संजीव निलाए लखन जियाए रगु कुल प्राण बचाए अही पास कटा अही रावन घत रगु वर्दो मूख्त कराए रगु वर्दो मूख्त कराए सनकादित सारद सेश विशारद तव बलको नही जाना तोही भग्त पेयारे शास्त्र पुकारे द्रवों सोशिरिगनु माना त्रेता द्वापर कलिसत भूशाशक सवसुख राशियानन थाज वर्दो मूख्त सवसुख राद बलकोट